हेलो फ्रेंड्स तो आज कल आम का सीजन है और आम का अचार तो आप लोग बनाई रहे होंगे कच्छे आम का और पके आम का आप लोग रहे होंगे लेकिन एक आम और भी होता है जो हम लाते तो हैं अचार बनाने के लिए लेकिन वो पका हुआ निकल जाता है फिर उसको क्या क को बना करके दिखाने वाली हूं I hope कि आपको यह recipe पसंद आएगी और पसंद आए तो जरूर लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और यह recipe बहुत ही अच्छी लगती है खास के अभी हम लॉकडाउन में बाहर तो जा नहीं पा रहे हैं तो बच्छों को यह जो आम पापड़ है वो नहीं मिलता है लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या आके चले गए सब्सक सब्सक्राइब कर लिजे पिंकीज कीचन को और लाइक से और सब्सक्राइब करना मत भूलिए बेल आइक उनको दबाएए और और पर क्लिक किजेगा तब ही recipe का notification मिलेगा तो चलिए recipe सुरूख करते हैं यह देखिए यह आम जो है ना वह मैं लाई तो थी अचार बनाने के पर यह थोड़ा सा ऐसे फटा हुआ है थोड़ा कटा हुआ है और खड़ाब तो नहीं है पर कटा हुआ है और ऐसे देखिए कुछ दाग से हैं ऐसे आमों को हम कुछ यूज नहीं कर पाते हैं ऐसे आमों को हम फेक देते हैं लेकिन आज मैं आपको दिखा रही और ही देखि तो पहले छहीन लिया काट लिया और काट के देखे इस तरीके से इसका गुदा निकला ये बिल्कुल ही ऐसे गिल गिला सा होता है और इसका कुछ बन नहीं पाता है ये ना तो चटनी बनाने के लायक होता है ना तो इसकी अचार हम डाल सकते हैं तो इसका अब यही एक qeучu बनाले जो पदग कैर बenda शकल फी और यह कनी टाल रही वत दालाे जुरी आ बदल के सायगे और चेनी के साथ इस पंष और प्लप सा को त्यmotion को बरूं आपको वैसे खानी लायक नहीं है इसकौ आप इसी तरीके से कुछ बना लेंगे तब ही आपक काम आयेगा तो इसको अब हम थोड़ी देर के लिए चलाते रहेंगे क्योंकि ये इसको जैसे थिक होने लगेगा तक-tक के लिए पकाएंगे तो इसको धीरे-धीरे पकाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता पांच मिनट में मुश्किल से बन जाता है और इसको हम थोड़ी देर ढग देते हैं क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा बुलबुले उर रहे हैं तो वह आपके उपर नहीं आना चाहिए इसमें मैं डाल रही हूँ चिली फ्लिक्स चिली फ्लिक्स से क्या होता है कि अंदर से दिखने में बहुत सुंदर लगता है और खाने में भी थोड़ा सा तिखा लगेगा बहुत ज्यादा तिखा नहीं होगा चिली फ्लिक्स है तो हुआ जी राकी जीरा का पाउडर और बहुंत के तक पानी स्केशना को भ्ली स defend is Heart जीरा पाउडर में डाल दिए और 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 कुछ नीए दन्दर निए आप पका कि लिए और पकाने के लिए यूष क बिलको तो से धीरें करने साइट और साइट से जब लगेगा कि आप छोड़ रहा है तो अब तक तक पकाते रहें तो देखिए यह पक चुका है सूख चुका है इसका पानी बिलकुल ही और जो चीनी हमने डाला है वो फिर से फॉर्मेट होने लगा मतलब वो नीचे चिपकने लगा है चीनी फिर से चीनी वाल फिर आपका पर्फेक्ट रेसिपी तयार होगा तो थोड़ी दिर पहले मैं इसको इस तरीके से चला लेती हूं अगर आप चाहें तो इसमें हलका सा ओयल डाल सकते हैं तो आपका जो चीनी है वो नीचे नहीं चिपकेगा पर मैं बिना चीनी के बना रही हूं तो कुछ इस आपका दिखेगा तो आप घबढ़ाईये ने इसी तरीके का दिखेगा और बिल्कुल यह तयार हो चुका है देखिया हमका पल्प कितना अच्छा बनके तयार हुआ है तो इसको बस निकालने का टाइम आ गया है और इसे हम ठंडा करेंगे तो इसको बनाने के लिए मैंने यहां पर एक श्टील की ठाले लिया और इसको पलटके रख लिया चाहे तो सीधे में भी आप रख सकते हैं मैंने पलटके रखा है और इस पर हम लगाएंगे थोरा सा ओयल जिससे क्यों चिपक न जाए तो इस तरीके से हम इसको ग्रीस कर द ज्यादा ओयली हो जाएगा फिर अच्छा नहीं लगेगा खाने में तो थोड़ा सा ही बस चिपके इसके लिए में लगा रही हो और उसके बाद जो हमने यह तयार किया है आम का जो पल्प तयार किया है उसको हम इस पर डाल देंगे और इसको धीरे धीरे आप फैला लीजे और इसको फ्रीज में कम से कम एक दो घटे के लिए आप जरू ठंडा होने के लिए क्योंकि यह ठंडा होगा ना तभी आपका धंग से वह बनेगा वैसे तो अक्सरहां लोग धूप में सुखा लेते हैं पर यह मैंने इंस्टेंट तयार किया है तो इंस्टेंट वाले को ध ुक्त इंसरहां कर लें या फिर फ्रीज में थोड़ी देर के लिए रख देंगे तो बिलकुल वैसे आप भाएगा यह तो इस तरीके से इसको एक लेवल में और ऍस्वहूआ लिए एक बड़ा वर हिसे कि तरह में बिलकुल ट्रावर हो और इस तरीके से सारे में आप इसको गूल थैलाद के और फ्रीज में रखते हैं फ्रीज में मैंने रखा था दो घंटे के लिए और यह देखी इसको मैंने थोड़ा पलट भी दिया है एक बार और इस तरीके से यह दिखेगा कितना बिल्कुल किलियर ग्लास की तरह दिखला है क्रिस्टल द भी कर सकते हैं और चाकू से साइड वाले हिसे को आप काट दें जिससे क्यों बड़ाबर बड़ाबर सेप में लगे आपका तो यह इंस्टेंट जो हमने बनाया है आम पापर साहथ आप लोगों को पसंद आने वाली है और पसंद आये तो लाइक सेयर सब्सक्राइब जरू देना जिससे क्यों थोड़ा सा सीधा लगे और उसको फेकना नहीं है संभाल के रखना क्योंकि बच्चों को यह बहुत पसंद आती है तो वह जरूर आप बच्चों को खिला दे और इसको इस तरीके से मैं चौकोर चौकोर काट लेती बड़ाबर बड़ाबर हिसे में काट ले मैंने जैसे काटा है तो एक हिसा मेरा थोड़ा सा ज्यादा हो गया आप चाहें तो तीन हिसे में बड़ाबर काट ले और फिर तो दो तो हमारा एक जैसा बनेगा और दो छोटे वाले बनेंगे उसे कोई फरक नहीं पड़ता आपका जो ये आमपापर है ये देखिए इस तरीके से मैं इसे रोल कर रही हूँ इस तरीके से अगर आप रोल करके रख लेंगे तो जब भी खाने का मन करेगा तो आप इस अम पाफ़ते вним funcion कियो में नहीं करेंगें चैणके में रख वहूं को ये ठीक रहाए जखे कि कितना सुदर लग रहा है बहुत सुदर लगते हैं ये तो चलर आप लोग भी बनाईए मारे एगा और श्कोश्चन वफीचेए तरु नहीं जा लेकिन उस पाझ मेंकि प्रहार तो उन आमों का आप इस तरीके से खटा मीठा आम पापर बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बना है, और I hope कि आप लोगों को भी बनाने का मन करेगा, चली मैं इसको रोल कर लेती हूँ अच्छे से, और रोल करते हैं, ध्यान रखेगा कि यह थोड़ा सा खुल जाएगा, तो आप थोड़ा तेज बांद के रोल बनाएंगे, तो बहुत अच्छा रोल बनेगा, तो इस तरीके से आप बना लें सारे को, और फिर इसको फ्रीज में रख दें, किसी डब्बे वगड़ा में पैक क करके, और जब भी बच्छों को खाने का मन करेगा, तो आप निकाल के, या आपको खुद खाने का मन करेगा, तो आप निकाल के, कट करके खा सकते हैं, या ऐसे भी खा सकते हैं, तो यह देखिए, तैयार हो गया, और चलिए, मेरी वीडियो अगर आपनों को पसंद आई है, तो जरूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा मैं उमीदी कर सकती हूँ और बस ये देखिए ये क्रिस्टल आमपा पर तयार है और लीजिए आप लोग भी इंज्वाई कीजिए फिर मिलूँगे मैं किसी और रेसिपी के साथ और तब तक के लिए और जो हमने काटे थे अलग से उनको भी आप रख लीजिए वो भी बहुत अच्छे लगेंगे क्योंकि सिर्फ कटिंग करके निकाली है तो उसको भी आप प्लेटिंग कर सकते हैं और फिर मिलते हैं